हेलो फ्रेंट्स बेलकम क्या आप भी इंस्टाग्राम चलाते हैं और इंस्टाग्राम पर बारी बारी से आपने बहुत सारी फोटोस को अपलोड कर रखा यानि आपको काफी सारी फोटोस को इंस्टाग्राम पर अपलोड करने का काफी सौंख है friends कई बार हमारे साथ ऐसा हो जाता है कोई photos को हमें थोड़े time बाद upload करना था लेकिन mobile gallery या कोई भी problem की वज़े से हमने उसे upload कर दिया है और कई बार ऐसा भी होता है कि हमें upload करने के बाद उसे delete करना पड़ जाता है friends हम लोग आ चुके अपनी mobile screen पर यहां आने के बाद आपको जाना है अपने Instagram अकाउंट पर यहां आने के बाद कुछ इस तरीके का interface आपको देखने को मिल जाता है तो आपको यहां पर जाना है अपनी profile में तो profile में हम लोग आ चुके हैं अभी आप यहां पर देख सकते हैं तीन photo's हैं जिस में से मैं आपको एक photo को hide करके unhide करके दिखाने बाला हूँ जिससे कि आपको सारा कुछ समझ में आ सके तो देखे friends अभी तीन photo's हैं तो हमें पहली photo पर click किया और करने के बाद आपको यहां पर three dot वाले option पर जाना है फिर यहां पर आपको fourth number पर option देखने को मिल जाता है अर्चीव का तो मैंने इस पर click किया अभी आप देखेंगे loading हुई हमारा जो photo था वो hide हो चुका है अब आपको यहां पर देखेंगे तो अभी आप देखेंगे हमें सिर्फ दो photo देखने को मिल जाता है अर्चीव का तो यहां पर मैंने click किया यह वो photo है जिससे हमने hide किया था तो अभी आप देख सकते हैं दो photos थे पहले से मैंने hide कर रखा है friends मैं आपको बता दूँ यह मेरा real account नहीं है real account की link आपको description में दी हुई है जाकर आप follow कर सकते हैं तो अब आप देखिए इसे यहां पर देखिए आपको three dot बाला option फिर से देखने को मिल जाता है तो इस पर आप जाएंगे तो यहां पर आपको दो option देखने को मिलते है so on profile and delete तो हमें delete नहीं करना है अब आप इसे so on profile कर दीजिए अब थोड़ा सा time लगेगा यह हमारा फोटो जो है बापस से अभी आप इसे एक बार refresh करेंगे तो अभी आप देख सकते हैं हमारा फोटो फिर से बापस आ चुका है तो इस तरीके से आप अपनी फोटो को hide unhide कर सकते हैं तो friends उम्मीद करता हूँ आपने आज की इस वीडियो के अंदर अपनी फोटो को hide करना सीख लिया होगा वो भी Instagram के अंदर और आपको कभी न कभी इस चीज़ की जरूरत पड़ी होगी तो आपकी वो जरूरत पूरी हो गई होगी और उमीद करता हूँ आज कर ये वीडियो में जब तक लिए बाए